नमस्कार दोस्तों, आज है 27 नवंबर और 27 नवंबर को एक बार फिर से मैं अपने चैनल पे हाजिर हूँ ALOK INDUSTRIES के तीन बड़े अपडेट्स को लेके। देखिए, जिस स्टॉक पे आप पहले से पोजीशन बना के हो और स्टॉक पे अगर कंसेक्यूटिव अपर सर्किट्स लगे तो आपको काफ़ी मज़ा आता है और डेफिनेटली अगर मैं भी रहता तो मुझे भी मज़ा आता, ठीक है। तो ALOK INDUSTRIES पे अपर सर्किट्स लग रहे हैं और इस स्टॉक पे लगना ही चाहिए। और अगर आपने पहले से पोजीशन बना के रखा तो दोस्तों पोजीशन बना के रखिए, होल्ड करके रखिए। स्टॉक काफ़ी लंबे दूरी तक जाने के लिए पूरी तरीके से तैयार है टिल नाउ अभी तक, क्योंकि एन एस सी एल टी हो, एन सी एल टी हो या सेबी हो, सबों के तरफ से जो रिस्पांस आया वो हमारे जैसे छोटे रिटेल इन्वेस्टर्स, छोटे इन्वेस्टर्स, आप जो भी समझिए, हम सबों को एक गिफ्ट मिला है हमारे कानून व्यवस्था के तरफ से। क्योंकि आपको पता है रिलायंस इंडस्ट्री काफ़ी बड़ी कंपनी है, जिस कंपनी ने ALOK INDUSTRIES को एक्वायर करने के लिए 75% की वोटिंग से 66% की वोटिंग में ही, कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स की वोटिंग में ही इसे बाइंग कर ली थी। आप समझ सकते हैं कि किस कदर से इन्होंने इस चीज़ को किया। 30,000 करोड़ की मार्केट वैल्यूएशन अगर देखी जाए तो ALOK INDUSTRIES की, उसे सिर्फ और सिर्फ 5,000 करोड़ में ही इसे मानना पड़ा सारे बैंकर्स को, और ये इन्होंने 5,000 करोड़ में ही इसे बाई कर लिया। तो दोस्तों ये सब तो सॉरी, मैं थोड़ा सा अभी कोल्डनेस में प्रॉब्लम से जूझ रहा हूँ, हो सकता है हमारे साउंड में भी आपको थोड़ी सी चेंजिंग्स मिले, तो इसके लिए मैं पहले ही सॉरी कर देना चाहता हूँ। देखिए दोस्तों, ALOK INDUSTRIES पे दो तीन अपडेट्स हैं। पहले अपडेट्स यहाँ पे देखिए, एनएससी को 25 तारीख को, सॉरी बीएसई को ये लिखा गया है कि Alok Industry has informed BSE that the register of a member share transfers books of the company will remain closed from December 18 और टू 24, ठीक है, both day inclusive for the purpose of 32 annual general meeting AGM the company to be held on 24। तो 24 दिसंबर को हेल्ड की गई है और ये एक्सटेंड भी हुआ, पहले इसमें दूसरी डेट थी, अब इसमें दूसरी डेट आई है तो 24 तारीख को होगी। तो ये तो थी पहली UPDATE. दूसरी UPDATE मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और मैंने आप सभी व्यूअर्स को एक ट्रिक भी बताया था कि आप ALOK INDUSTRIES पे कैसे जाके बाइंग कर सकते हैं। तो मैंने बीएसई को दिखाया था कि आप बीएसई पे अपना ये लगाइए, ट्रेड लगाइए, और बीएसई पे ट्रेड लगा के आप इस पे ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो बहुत सारे लोगों ने इस पे ट्रेडिंग की थी और ट्रेड हुआ भी था। और यहाँ पे देखिए बीएसई पे अभी भी कितनी 27 नवंबर को कितनी क्वांटिटी है तो बाईस लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ छब्बीस क्वांटिटी अभी भी ट्रेड हो चुकी है और इस पर अट्ठासी पॉइंट अड़सठ परसेंट की डिलीवरी परसेंटेज दिख रही है अभी तक। और आगे अभी लास्ट में जब डे क्लोज होगा तो डे की बात करेंगे लास्ट में जब क्लोजिंग हो जाएगी तो। अभी मैं एनएससी पे चलूँगा और एनएससी पे देखने की कोशिश करूँगा। दोस्तों आप जब देखेंगे ना एनएससी पे तो आपकी दिमाग की बत्ती जल जाएगी। देखिए एनएससी पे भी अपर सर्किट लग चुका है और एनएससी पे अभी भी ऑर्डर्स कितने लगे हुए हैं आप देखिए, दो रुपये अस्सी पैसे पे एक करोड़ तेईस लाख चार हज़ार, सॉरी एक करोड़ दो लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ अठहत्तर शेयर्स अभी भी बीड्स पे लगे हुए आप समझ सकते हैं। दो रुपये पचहत्तर पैसे पे अट्ठासी हज़ार की, दो रुपये सत्तर पैसे पे डेढ़ लाख की, दो रुपये पैंसठ पैसे पे उनचालीस हज़ार और दो रुपये साठ पैसे पे तीन लाख तीस हज़ार बाइंग क्वांटिटी अभी भी बीड्स लगी हुई है। तो आप समझ रहे हैं कि किस तरह की होड़ लगी हुई है। बीएसई पे ऐसा क्यों हो रहा था? दो दिन पहले, तीन दिन पहले आप देखिए बीएसई पे सर्किट लगने में टाइम लगता था, बट एनएससी पे तुरंत ही ट्रेड हो जा रहा था। तो ये इस वजह से है कि देखिए बीएसई पे तीन रुपये शायद तेईस पैसे पे ये स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा और एनएससी पे दो रुपये अस्सी पैसे पे ये ट्रेड कर रहा था। तो जिन लोगों ने एनएससी के एक्सचेंजेस से इस स्टॉक को पहले ही बाई किया था उन लोगों को बहुत ज़्यादा वहाँ पे प्रॉफिट नज़र आ रहा था। जब ये स्टॉक एनएससी पे दो रुपये चालीस पैसे पे ट्रेड कर रहा था, दो रुपये चालीस या दो रुपये साठ पैसे पे, उस समय बीएसई पे, ये मैं लिख देता हूँ, एनएससी पे दो रुपये साठ पैसा, उस समय बीएसई पे तीन रुपये के आसपास में या दो रुपये नब्बे पैसे पे ट्रेड कर रहा था, इफ एम आई राइट, दो रुपये नब्बे पैसे का। तो एनएससी पे ख़रीदा हुआ शेयर्स बीएसई पे बिक रहा था क्योंकि उनको पता था कि यहाँ पे हमको प्रॉफिट तीस पैसे की, पच्चीस पैसे की ज़्यादा मिल रही है। तो बीएसई पे सब लोग सेल्स कर रहे थे आज से दो तीन दिन पहले, तो <clears throat> इसीलिए बीएसई पे आपका ट्रेडिंग हो रहा था। देखिए अभी एनएससी पे एक करोड़ शेयर्स की पेंडिंग है, तो आप समझ सकते हैं कि कितने बायर्स इस पे होल्ड लगा के बैठे हुए हैं इसे बाइंग करने के लिए। अगर हम लोग इसके हिस्टोरिकल डेटा की बात करेंगे और हम लोग सिर्फ और सिर्फ एक वीक का डेटा देखने की कोशिश करेंगे तो यहाँ से क्लिक करके हम लोग डेटा देख लेंगे। आप देख रहे हैं 21 नवंबर, 21 नवंबर को आप देखिए ट्रेडेड वॉल्यूम आप देख पा रहे हैं। अगर आप देख पा रहे हैं तो आपको समझ में आ रहा होगा दो करोड़ उनतीस लाख की 21 तारीख को, 22 तारीख को 8 लाख की, 25 तारीख को 4 लाख की और 26 तारीख को फिर दो लाख छियासी हज़ार की। तो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा आलोक इंडस्ट्री के शेयर्स को देखना। अभी हम लोग बात करेंगे कि आगे क्या हो सकता है, क्योंकि बहुत कोई ये क्वेश्चन करता कि वीडियो में आपने कुछ कहा नहीं। तो देखिए सबसे पहली चीज़ आलोक इंडस्ट्री को मैं यहाँ पे लिखूँगा, आलोक इंडस्ट्री को N C L A T, ठीक है, फिर N C L A T national appellate tribunal, ठीक है, और तीसरा सेबी। तीनों के तरफ से हरी झंडी मिल चुकी है कि ये डिलिस्ट नहीं होगा। वेबियर को रिजेक्ट किया गया है। चाहे न्यूज आपका कहीं भी पब्लिश्ड हो, वो मनी कंट्रोल पे अभी तक करेक्ट नहीं हुआ, बट आपका इकोनॉमिक टाइम्स हो, बिजनेस स्टैंडर्ड हो, द टाइम्स ऑफ इंडिया हो, हर जगह पे इस चीज़ को क्लियर कर दिया गया। इसके बाद भी अगर कोई आर्टिकल्स छपती है तो वो डायरेक्टली नहीं कह रहे, आप इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा। जितने भी आर्टिकल्स आए उस पर मैंने वीडियोस बना दिया, आप जाके देख सकते हैं। तो अभी तक इसकी डीलिस्टिंग करने वाला कोई भी नहीं बचा है। और अगर हम लोग बात करें लॉ की, तो लॉ एक है हमारे लिए भी और एक बड़े कंपनी के लिए, चाहे वो रिलायंस इंडस्ट्री हो या फिर टीसीएस हो या फिर कोई भी हो इंडिया का। लेकिन इनको देखने की ज़रूरत होगी कि ये आगे फर्दर कहाँ तक जाते हैं, क्या ये सुप्रीम कोर्ट जाएंगे? तो सुप्रीम कोर्ट जाने के बाद भी इनको चैन नहीं मिलने वाला है, ऐसा मेरा मानना है दोस्तों। आप इस चीज़ को भली भांति समझ के सब चीज़ें करेंगे। अभी तक सारी चीज़ें ALOK INDUSTRIES के फेवर में है, ALOK INDUSTRIES के शेयर होल्डर्स के फेवर में है। बिल्कुल बने रहे इस स्टॉक पे, जैसे जिस हिसाब से इस पे होड़ दिख रही है आपको समझ में आना चाहिए, क्योंकि समझदार को इशारा काफ़ी है। कोई भी डायरेक्टली इस चीज़ को नहीं बोलेगा कि आप इस स्टॉक पे एक लाख रुपया लगा के बैठे रहे, ये आपको एक साल में एक करोड़ हो जाएगा। कोई भी बोले, कोई भी नहीं बोलेगा, चाहे वो कितना भी बड़ा ब्रोकर्स हो। नीचे लिख देगा एक कमेंट। तो जी हाँ, मैं आ, मैं बोल रहा था कि कोई भी ये चीज़ नहीं कहेगा। क्यों? क्योंकि पैसा आप लगाएंगे, प्रॉफिट होगा तो आपको काफ़ी मज़ा आएगा, ठीक है। अगर किसी कारण से आपको लॉस होता है तो वो मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। तो मैं यही कहूँगा कि इस पे बहुत ज़्यादा पैसा आप ना लगाएं, ठीक है। इस पे रिस्क भी उतना ही है, रिवार्ड भी उतना ही है, बट रिस्क अभी बहुत ज़्यादा कम हो गया है। आप इस पे मान सकते हैं कि ट्वेंटी परसेंट और बचा हुआ है, जो कि अगर ये सुप्रीम कोर्ट जाती है, लेकिन ऐसा हमें नहीं लगता कि सुप्रीम कोर्ट में भी इनकी कोई सुनवाई होनी चाहिए, क्योंकि एन सी एल टी एक बहुत ही बड़ी एन सी एल टी जो रेजुलेशन प्लान से गुजरती है, जो भी कंपनी, उसके लिए एन सी एल ए टी एक बहुत बड़ी कोर्ट है। वहाँ पे अगर इन्हें हरी झंडी नहीं मिले तो कहीं भी हरी झंडी नहीं मिलनी चाहिए। और इसका एक प्रूफ आप देख चुके होंगे। आ, मैं आपको अभी इस चीज़ पे का भी क्लियर करूँगा, थोड़ा सा मैं और फर्दर इस चीज़ को क्लियर करना चाहूँगा। सुप्रीम कोर्ट जाती है तो क्या हो सकता है, इस चीज़ को मैं आपके साथ अभी डिस्कस करूंगा, लेकिन इस स्टॉक पे डेफिनेटली बने रहें दोस्तों। और जिस हिसाब से इस पे बाइंग हो रही है आप देख पा रहे हैं, आप भी थोड़ा इस पे समझदारी और समझ का आ, काम लें। और इस स्टॉक पे अगर आपने पोजीशन पहले से बना के रखा तो बहुत अच्छी बात है। और मैंने कुछ एक दो दिन पहले ही आपको ये चीज़ बताया था कि आप इसमें कैसे बाइंग कर सकते हैं, तो जिन जिन लोगों ने उस वीडियो को देखा उन्होंने तो बाइंग कर ली होगी। कितने लोगों ने हमारे चैनल को उस वीडियो को देख के बीएसई से बाइंग की है, हमें ज़रूर एक बार कमेंट करके बताइएगा, पहली चीज़।
दूसरी, अगर ये सुप्रीम कोर्ट जाती है तो क्या होगी, तो मैं अभी थोड़ा सा आपको लिए चलता हूँ एक UPDATE पे। देखिए, मैं इसी UPDATE की बात कर रहा था, आप सबों को पता होगा, बट इसमें एक बहुत अच्छी पॉइंट्स दी हुई थी, इस चीज़ को आपने नोट किया था या नहीं किया था वगैरह जो भी। आप हमारे व्यूअर्स हैं तो हमारा काम है आपको इस चीज़ तक रूबरू कराना। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा दोस्तों। हम हमेशा इसी तरह का लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और सारी चीज़ों का विथ कंटेंट अपने चैनल पे अपलोडेड करता हूँ। और साथ ही अगर वीडियोस थोड़ी सी लंबी होती है तो इस चीज़ के लिए कमेंट ना करें। Essar Steel case, Supreme Court strikes down NCLT order, ठीक है। तो 15 नवंबर को जब ये न्यूज आई तो कितने लोगों ने इस चीज़ को आ, देखने की कोशिश की थी पता नहीं, बट मैंने इसे देखा था और मुझे उस समय एनसीएलटी पे ALOK INDUSTRIES की सारी बातें हो रही थी। देखिए, Supreme Court on Friday ruled that the committee of creditors has all rights to decide on a distribution of a funds realised from a sales of a insolvent assets and the adjudicating authorities cannot make change into the approved resolution plan. जो रेजुलेशन प्लान एक बार बन चुका है, इसमें कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स का पूरा का पूरा हक है और वही इसमें फंड्स की बात हो रही थी क्योंकि फंड्स का डिस्ट्रीब्यूशन के लिए इस पे केस चल रहा था कि किस हिसाब से फंड्स बांटा जाएगा इसी के लिए, बट ये केस डिफरेंट है। लेकिन कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स ने तो ये चीज़ क्लियर कर दी है कि इंसॉल्वेंसी में पाँच सालों तक डिलिस्टिंग की बात नहीं है, एग्जिट प्राइस की बात मेंशन नहीं है, तो ये डिलिस्ट नहीं हो सकता। तो इस चीज़ को इसके साथ ज़रूर आप को रिलेट करने की कोशिश कीजिएगा। बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर पढ़िएगा। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली इस चीज़ को कह दिया था कि आप इसे डिलिस्ट नहीं कर सकते हैं। सॉरी, सुप्रीम कोर्ट ने नहीं, एनसीएलएटी ने इस चीज़ को क्लियरली कह दिया कि आप अपने हिसाब से काम नहीं कर सकते, आपके रेजुलेशन प्लान में ये सारी चीज़ें नहीं हैं और आपको सेबी के साथ ही जाना होगा, सेबी के अमेंडमेंट के हिसाब से, जब तक आपके रेजुलेशन प्लान पे और रेजुलेशन प्लान पे ना एग्जिट प्राइस है ना डिलिस्टिंग की बात है, तो आप अभी इस चीज़ को लेके आगे नहीं जा सकते। एनसीएलटी ने क्लियर कर दिया। अगर ये सुप्रीम कोर्ट जाते हैं तो वहाँ भी इन्हें यही चीज़ कहा जाएगा। ये पूरी तरीके से संभावना है दोस्तों। आप इस स्टॉक पे अगर बने हैं तो ज़रूर बने रहें और अगर न्यू बायर्स इसे बाइंग करना चाहता है तो दोनों स्टॉक एक्सचेंजेस पे आप अपनी क्वांटिटीज़ को ट्रेड करने पे लगा दें और हो सकता है कि इसमें आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल जाए जैसे ही इस पे सेलिंग आएगा, और डेफिनेटली सेलिंग आएगी, आज नहीं तो कल इस पे आना ही है सेलिंग, और उस समय आप इसको बाइंग कर लीजिएगा दोस्तों। इस वीडियो पे इतना ही, मिलते हैं चलिए नेक्स्ट वीडियो पे ALOK INDUSTRIES का जैसे ही कोई UPDATE या कुछ भी आता है या फिर कुछ भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी जो आप तक पहुंचाना होगा वो हमारे चैनल पहुंचाएगा। तो ज़रूर इस वीडियो पे जो देखा आपने वो अगर अच्छा लगा हो तो एक बार लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए उन लोगों तक जो एक्चुअली में ALOK INDUSTRIES के शेयर होल्डर्स हैं। आप क्वांटिटीज़ देखिए, एक करोड़ से भी ज़्यादा होड़ पे लगे हुए इसे बाइंग करने के लिए। समझदारी और बुद्धि और का इस्तेमाल कीजिएगा दोस्तों स्टॉक मार्केट में। चलिए, किसी की बातें सुन के कभी भी ट्रेड ना लीजिएगा। Thank you.